भारत सरकार ने अब कमर कसी है कि मुंह तोड़ जवाब देना आतंकवादियों को, अलगाववादियों को। नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं Dainik Shiv Times से। मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। यासीन मलिक को जिस तरह से पटियाला एनआई कोर्ट ने जो सजा सुनाई और उन्हें दोषी करार दिया गया, उसी के चलते एक बहुत बड़ा सराहनीय कार्य किया गया भारत सरकार की ओर से, एनआई कोर्ट की तरफ से। क्योंकि ये कहेंगे कि कल जो ट्रायल चल रहा था, जो केस चल रहा था, उन पर टेरर फंडिंग का केस था, उसी के चार्जेस जो साबित भी हुए और उन्हें उम्र कैद की, लाइफ इम्प्रिजन की सुना, सजा सुनाई गई और साथ ही साथ 10 लाख रुपया जुर्माना भी किया गया। पर कौन थे वो लोग जो सड़कों पर उतरे यासीन मलिक के समर्थन में, जिन्होंने हमारे सुरक्षा बलों पर पथराव किया और मजबूरन सुरक्षा बलों को जवाबी कार्रवाई में टीयर गैस, आंसू गैस के गोले छोड़ने पड़े। इसी सारे विषय पर बात करने हमारे साथ जुड़ चुके हैं BJYM के प्रधान Arun Prabhat. आइए जानते हैं कि आप किस तरह के और कदम उठाने चाहिए ताकि आतंकवाद और आतंकवादी के समर्थकों को जड़ से खत्म किया जाए। अरुण जी, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से या, यासीन मलिक की सजा सुनाई गई और वही दूसरी तरफ स्टोन पेल्टिंग का सिलसिला शुरू हो गया, बाहर वो लोग कौन आए थे और कौन लोग थे जो समर्थक थे यासीन मलिक के?
देखिए, एक चीज़ समझनी पड़ेगी, पिछले कई वर्षों से जिस तरीके से कश्मीर को दहलाने की आ, पाकिस्तान प्रायोजित जो आतंकवाद है, क्योंकि ये किसी से भी छुपा नहीं है कि Pakistan epicenter hai terrorism ka, और जिस तरीके से पाकिस्तान ने यहाँ पर दहलाने का समय समय पर प्रयास किया, अब उसके प्रयास जो बदलते नज़र आ रहे हैं। जिस तरीके से 2014 में माननीय मोदी जी की सरकार बनने के बाद उनके ऊपर कितनी बड़ी तौर पर लगाम लगाई गई, चाहे 370 को हटाने के बाद जिस तरीके से स्टोन पेल्टिंग के एकदम से आपने देखा कहीं पर भी इश्यूज नहीं दिखाई दिए गए।
उन्हें लगाम लगाम कसी गई थी उस पर जी।
और आईएस एक समय था आईएसआईएस के झंडे ओपनली फहराते हुए कश्मीर के अंदर अलगाववादी लोग और आतंकवादी प्रायोजित जिन्होंने हमेशा किया और जिन्होंने समर्थन दिया, उन्होंने काम किया। आज पिछले दो ढाई साल से आपको कहीं नहीं ऐसे लोग नजर आए और आपने देखा उसी के परिणाम स्वरूप आज टूरिज्म वहाँ पर बढ़ा, ट्रेड बढ़ा और लोगों की ज़िंदगी में, आम कश्मीरी की ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा बदलाव आया। आज उसको वो बदलाव जो है वो जो पाकिस्तान है, आतंकवादी हैं, अलगाववादी हैं, ये सही मायने में इस्लाम के और कश्मीरियत के दुश्मन हैं। इसीलिए ये कभी नहीं चाहते कि वहाँ पर माहौल कभी भी मा, माकूल हो, वहाँ पर माहौल कभी अच्छा हो। इसीलिए आज वो सिलेक्टिव किलिंग्स के माध्यम से ये एक संकेत देना चाहते हैं।
यही यही अरुण जी यही सवाल पूछना चाहेंगे जो चिंता का विषय था, कल भी था और आज भी था, कि आखिर क्यों नहीं मासूमों की हत्या का सिलसिला रुक रहा, क्योंकि कहा था धारा 370 और 35 ए के बाद पूरी तरह से लगाम कसी जाए भी, कोई भी इस तरह का हत्या का मामला सामने नहीं आएगा। पर कहीं ना कहीं आपको लग रहा है कि आखिर क्यों है आतंकियों की हौसले बुलंद, या ये बौखलाहट है, क्या कहेंगे?
ये इनका आ, इस समय अगर आप डिफेंस की भाषा में बात करेंगे तो ये हाइब्रिड terrorism है। आज उन्होंने इसका तरीकाकार बदला है। आज ये जो चाहे वो पाकिस्तान हो और पाकिस्तान प्रायोजित जो आतंकवाद है, वो सिलेक्टिव किलिंग करके देश को दहला करके आम व्यक्ति के ज़िंदगी में खौफ डालने की प्रयास कर रहा है। परंतु हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस ज़रूर उनको निकाल भी पा रहे हैं और उनको दंड भी दे पा रहे हैं, ये तो मानने योग्य है। परंतु जिस तरीके से चाहे वो दो दिन पहले का इंसिडेंट हो, हमारी बहन आमरीन भट्ट हो, जिसने कला के जगत में एक नाम कमाया और जम्मू कश्मीर का नाम रोशन किया, चाहे सैफुल्ला कादरी हों, जिन्होंने पुलिस की सुरक्षा बलों के साथ कई ऑपरेशंस लीड किए और आतंकवादियों को ढूंढ ढूंढ करके मारा, चाहे वो वहाँ पर पढ़ाने वाली सुप्रीत कौर हों, उनको टारगेट किया गया।
नाम कमाया।
ऐसे वहाँ का माहौल बदलने के लिए अपना प्रयास करते हुए भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हों जो कश्मीर के रहने वाले हैं, और उनको टारगेट बना करके उनको मारने से सामने नजर आता है कि आम इंसानियत का दुश्मन है पाकिस्तान, आतंकवाद कश्मीरियत का दुश्मन है और कश्मीरी अवाम की खुशखबरी या खुशहाली उसको नहीं पचती। आज जब टूरिज्म वहाँ पर बढ़ा तो आम कश्मीरी के जेब में पैसा आया, आज वहाँ पर टूरिज्म बढ़ा तो लोगों को जिंदगी में सुधार आया, तो उसको वो नहीं पच रहा, इसलिए वो दहलाने की हरकत कर रहा।
महबूबा मुफ्ती का बयान के फांसी देने से या उम्र कैद से आ, कोई भी मसले सुलझने वाले नहीं है तो क्या
ये महबूबा मुफ्ती कभी तिरंगे के विरोध में बयान देती हैं, ये महबूबा मुफ्ती कभी देश के खंड विखंड करने का बयान देती हैं, ये महबूबा मुफ्ती आम कश्मीरी की जिंदगी में सही मौका आए या ठीक हो नहीं चाहती।
और उन्हीं की बेटी के अगवा का एक मामला भी दर्ज है यासिन मलिक पर। फिर फिर बहन का फिर क्यों बहन का उनकी तो क्यों समर्थन कर रही है फिर?
उनकी बहन का, उनकी बहन का, क्योंकि वो पाकिस्तान से डरती हैं, क्योंकि वो पाकिस्तान के इशारे पर काम करना चाहती हैं। और आम कश्मीरी अवाम से पूछा जाए, आम जम्मू के अवाम से पूछा जाए, आप देखिए किस तरीके से कश्मीरी अवाम के ज़िंदगी में बदलाव आया है। आप देखिए ये यासिन मलिक हों या इनके जैसे कई आतंकवादी हों जिनके खिलाफ कई वर्षों से मुद्दे पेंडिंग थे, लंबित थे, चार्जशीट तक नहीं जाती थी, आज बदलाव आया है। जुडिशरी ने, जुडिशरी को जिस तरीके से दिखा कि आज केंद्र की सरकार का भी पुख्ता रुख है आतंकवाद को लेकर के, आज वो सारे जो एडमिनिस्ट्रेटिव हर्डल्स क्रिएट किए जा रहे थे वो एडमिनिस्ट्रेटिव हर्डल्स खत्म हुए। आज एक जो लोकल जिस तरीके से प्रक्रिया चलनी चाहिए, जिस तरीके से हमारे कानून की किताबें, कानून के जो एक प्रोसीजर है, जिस तरीके से प्रक्रिया चलनी चाहिए वैसे प्रक्रिया चल रही है। तो आतंकवादी
Arun Prabhat जी, यासिन मलिक के बाद अब किन किन का नंबर लगन लगने वाला जो अलगाववाद को हमेशा बढ़ावा देते जो आतंकियों का समर्थन करें, और भी काफी चेहरे होंगे, काफी सारी तस्वीरें अभी धुंधली है जो सामने आनी बाकी है।
एक भी नहीं बचेगा, चाहे वो शब्बीर हों और चाहे वो इनके जैसे कई अलगाववादी नेता हों या उस समय कुछ जर्नलिज्म के क्षेत्र से जुड़ करके उनको सॉफ्ट terrorism के माध्यम से उनको पोषित करते रहे। यहाँ पर आपने देखा कि जम्मू के अंदर किस तरीके से टर्मिनोलॉजीज को बदला गया। आतंकवादियों को इंसर्जेंट, इंसर्जेंट कौन होता है? जो अपनी मातृभूमि की लड़ाई लड़ता है, जो पाकिस्तान से आकर के उसके लिए कई अखबार के लेखक, कई एडिटोरियल राइटर्स, कई कॉलमनिस्ट उनके लिए इंसर्जेंट शब्द लिखते रहे। हमारे सुरक्षाकर्मी मरते रहे तो उनके लिए किल्ड शब्द लिखते रहे, जबकि आतंकवादी के मरने पर मार्टियरडम लिखते रहे। आज ऐसे लोग, चाहे वो इंटेलेक्चुअल terrorism के साथ जुड़े हों, चाहे वो हवाला फंडिंग के जिनके ऊपर लंबित हैं मामले, चाहे वो हवाला फंडिंग जो इनको सारा पैसा का एक सर्कल चलाया करते थे, और चाहे जो सीधे सीधे रूप में अलगाव और आतंक को पोषित करने का काम करते थे, चाहे वो राजनीतिक नेता थे जिन्होंने हमेशा आतंकवाद को कभी समाप्त नहीं होने दिया, परंतु उसको हमेशा पुश करने का काम किया, आज उनको भी नहीं छोड़ा जाएगा। और मैं आपको ज़रूर आपको बोलूँगा कि आने वाले समय पर कई ऐसे राजनीतिक नेता भी निकलेंगे जिनका सीधा सीधा ताल्लुकात, जिनके सीधे सीधे लेन देन आतंकवादियों से जुड़ा हुआ होगा।
बिल्कुल बिल्कुल अरुण जी, कश्मीर की जनता को भी अब समझने की ज़रूरत है, क्योंकि ये आतंकवादियों का ना कोई दीन होता ना धर्म होता है। और आपने जिस तरह से कहा का तो जिनकी जो कई बार ऐसी वीडियोस भी आ रही है, ये तो अपने माता पिता के भी सगे नहीं। अब अमरीन भट्ट थी, वो तो कश्मीर की बेटी थी, उनका क्या दोष था? जो सैफुल्ला थे, हमारे एसपीओ भाई थे, उनका क्या दोष, वो भी तो कश्मीर के बेटे थे। पर ये लोग किसी के भी सगे नहीं। अब जनता को समझना होगा। आप क्या कहना चाहेंगे अपने माध्यम से?
मुझे एक बात बताइए, लेफ्टिनेंट उमर फयाज का क्या दोष था? डीवाईएसपी आयु पंडित का क्या दोष था? राइफलमैन औरंगजेब साहब का क्या दोष था? वो भी तो कश्मीरी थे।
और बिट्टा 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 कराटे के ने भी तो यही कहा था, अगर मेरे आका मुझे आदेश देते तो मैं अपने माता पिता को भी ना बख्शूं।
हमारे एसपीओ हमारे एसपीओ सैफुल्ला कादरी का क्या दोष था? अमरीन भट्ट का क्या दोष था? ये सभी कश्मीरी थे, ये सभी इस्लाम को मानने वाले थे, परंतु ये इंसानियत के दुश्मन है। आतंकवाद इंसानियत का दुश्मन है। आतंकवादियों ने हमेशा दिल दहलाने वाली निर्मम हत्याएं की हैं और ये किसी के सगे नहीं हैं। ये कश्मीर को इंस्टेबलाइज करना चाहते हैं और दुश्मन ताकतों के इशारों पर, और इसमें अंतर्राष्ट्रीय शक्तियां भी जुड़ी होंगी। आम कश्मीरी अवाम समझता है, कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी के कई नेता जो शहीद हुए, जिन लोगों ने आतंकवाद के को सामने चुनौती दे करके उनके विरुद्ध काम करना शुरू किया, वो भी तो कश्मीरी थे, वो भी तो कश्मीरी आम कश्मीरी समाज के, कश्मीरियत के एक नेतृत्वकर्ता थे, रिप्रेजेंटेटिव थे, उनको मारना इंसानियत को मारने के।
पर कौन लोग हैं जो आतंकवाद को समर्थन कर रहे हैं और बढ़ावा दे रहे हैं? क्योंकि लगातार किलिंग का सिलसिला जारी है। हम टारगेट किलिंग की बात करें, पर अमरीन भट्ट की बात करें, सैफुल्ला की बात करें, और भी ना जाने कितने जो वहाँ के लोकल हैं, तो किस तरह से हम कहेंगे टारगेट किलिंग? वो जानबूझकर इस तरह की हत्याएं कर रहे हैं ताकि एक डर और खौफ का माहौल बना रहे। तो जिस तरह से ये अलगाववाद चाहते हैं या आतंकवाद चाहते हैं, वैसे वो अपने जन, जनता को अपने इशारों पर नचाते रहे। तो किस तरह से भारत सरकार को अब कदम उठाने हैं ताकि इनको नस्तो नाबूद किया जाए?
भारत सरकार इनको नस्त नाबूद करने के लिए हर क्षण प्रतिबद्ध भी है और कटिबद्ध भी है और काम कर रही है। जिस तरीके से यूएपीए के कानून को और सख्त करके जो आतंकवादी है, जो उसको समर्थन करने का काम करेगा या उसको उसकी कंस्पायरेसी में उसको उसका हैंडलर बनेगा या उसको पोषित करने का काम करेगा, वो भी आतंकवादी की श्रृंखला में, श्रेणी में माना जाएगा। और जिन लोगों ने आज तक ये सब कुकर्म किए हैं, कश्मीर को दहलाने का काम किया है, निर्ममतापूर्वक नरसंहार किया है, जितने भी लोग उसमें शामिल थे और शामिल होंगे, उनको किसी को भी छोड़ा नहीं जाएगा। नो टॉलरेंस टुवर्ड terrorism एक सीधी सीधी नीति है केंद्र सरकार की। मोदी साहब ने, चाहे वो सर्जिकल स्ट्राइक थी, चाहे वो एयर स्ट्राइक थी, उसके माध्यम ये सिद्ध करके दिखाया है कि वो कश्मीरी अवाम के साथ खड़े हैं, परंतु आतंकवादी और अलगाववादियों को छोड़ने वाले नहीं हैं।
धन्यवाद। ये थे हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के प्रधान Arun Prabhat भी। साफ तौर पर भारतीय सरकार ने अब बीड़ा ठाना और कमर कसी आतंकवाद को जड़ से खत्म करने के लिए लगातार कश्मीर का जिस तरह से माहौल बनाया जा रहा है, आखिर कौन है वो ऐसी ताकतें जो लगातार आतंकियों को समर्थन दे रही है और साथ ही साथ अलगाववाद को बढ़ावा दे रही है? क्योंकि आम जनता की जानें बड़ी ही कीमती है, मूल्यवान है। पर अब कश्मीर की जनता को समझना होगा, आतंकवाद के लिए कतई एक परसेंट भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अब कई और ऐसे यासीन मलिक के साथ कई ऐसे चेहरे बेनकाब होंगे जो पोशीदा तौर पर आतंकवादियों को समर्थन करते हैं, उनके संगठन के साथ कहीं ना कहीं उनके तालमेल हैं। पर सबसे बड़ी बात, जब तक हमारे जम्मू कश्मीर, खासकर कश्मीर की जनता सामने नहीं आएगी, डटकर मुकाबला नहीं करेगी, क्योंकि जनता का सहयोग मिलता तो बड़े-बड़े कामयाबी के, यानी कि ये कहेंगे झंडे गाड़े जाते हैं। अब देखना यह है कि क्या अब कश्मीर की जनता भी जागरूक होगी, क्या नकारेगी उन नेताओं को, क्या नकारेगी उन लोगों को जो लगातार इस जो खून की होली खेली जा रही उन लोगों को समर्थन करते हैं। अपने कमेंट जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिए, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए, जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।